नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वप्नदोस बीमारी का इलाज तथा स्वप्नदोस केसे होता है इसके प्रमुक लक्षण क्या है और इसके कारक क्या है दोस्तो स्वप्न दोस लगभग 13 से 14 साल की उम्र में चालू होना शुरू हो जाता है स्वप्न दोस मुख्यता असलेल बाते सुनने अथवा असलेल वीडियो देखने अथवा मन में असलेल विचार लाने से उपन होता है दोस्तो जब आप रात को सोते वक्त असलिल विचार लाते हो तब वही आपकी असलिल विचार रात को आपके सपने में आते हैं और आपका जो वीरिय है वो निस्खादित कर देते हैं दोस्तो सपनदोस की प्रोब्लम को ठीक करने के लिए सीसम एक कारगार उपाई है दोस्तो सीसम एक बहुत धन्डी चीज होती है वहीं अगर आप बात करें सपनदोस की तो सपनदोस गर्मी केखाण उत्पन हो सकता है स्वप्णिदोस ठंडा होने के कारण ही भूख को बढ़ाता है जिसके कारण आप का स्वप्णिदोस होना बंद हो जाता है जोकि आपकी पाछन सक्ति भी खराब हो चुकी होती है पाचन सक्ति जिन लोगों की ठीक रहती है उनको लगभग चांस कम रहता है इसलिए सीसम पाचन सक्ति बढ़ाती है यही कानण है कि सीसम से स्वपन दोस धात्रों को चिर्प्पपानी खतम हो जाता है दोस्तों सीसम इस्पर्मू बढ़ाती है आपके वीरी को गाड़ा करती ह और आपकी दिमाग को ठंडा रखती है, जिसके कान आपको असली विचार आधी आपके दिमाग में उत्पन नहीं होते हैं दोस्तों, इसका इस्तमाली स्प्रकार से करना है, आपको साथ से आठ पत्ती लेनी है सीसन की इन आठ पतियों में थोड़ा सा मिस्री मिला लेना है मिस्री हमें सा डली वाली मिलानी चाहिए इन दोनों को फूट पीस कर एक कर लेना है और एक ग्लस पानी मिला देना है दोस्तो इसको अच्छे से छान लेना है और पी जाना है दोस्तो ये नुश्का आपको नियूनतम 10 से 12 दिन करना है और अधिक्तम एक महिना करना है दोस्तो आप देखेंगे कि आपकी भूग बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी आपकी प्रब्लम सोल हो जाएगी और आपका सरीर तंदुरस्त हो जाएगा दोस्तो ये नुश्का केसा लगा नुश्का अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक की जाएगा चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब की जाएगा और हमारी नए वीडियो पाने के लिए बेल प्रेस आइकन पर क्लिक की जाएगा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कि जाएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कि जाएगा और बेल प्रेस आइकन पर क्लिक कि जाएगा जिसे हमरे नए वीडियो की नोटे पसंद मिल चाहिए